पाठ 19 प्रक्षेपास्त्र। विपुल और सोनिया घर के बगीचे में बैठे हुए बातचीत कर रहे थे। सोनिया बोली, भैया, आपको मालूम है हमारे प्रसिद्ध वैज्ञानिक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को भारत रत्न सम्मान प्रदान करने के साथ साथ पूरे देश का वैज्ञानिक सलाहकार भी बनाया गया था। डॉक्टर कलाम भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति थे। उनका पूरा नाम था डॉक्टर अबुल पाकिर जैनुल अबिदीन अब्दुल कलाम। विपुल ने जवाब दिया हाँ सोनिया, मुझे मालूम है। तुम जानती हो कि वैज्ञानिक डॉक्टर अब्दुल कलाम को यह सम्मान भारत के प्रक्षेपास्त्र विकसित करने के लिए दिया गया था। उन्हें भारत का मिसाइल पुरुष कहा जाता है। भैया, हमें इस विषय पर कुछ बताइए, सोनिया ने कहा। विपुल बोला, कौन से विषय पर सोनिया? सोनिया कहने लगी, भैया, आज आप हमें प्रक्षेपास्त्रों के विषय में कुछ बताइए। विपुल हाँ सोनिया, यह बात तुमने ठीक कही। मैंने पिछले दिनों प्रक्षेपास्त्रों के विषय में बहुत सी पत्र पत्रिकाओं में पढ़ा है। यह तो तुम भली भांति जानती हो कि हमारा भारत एक शांति प्रिय देश है, परंतु जब कोई अन्य देश इस पर आक्रमण करता है तो उसे मुँह की खानी पड़ती है। तभी सोनिया बोली हाँ भैया, यह बात तो बिल्कुल ठीक है। जब कोई हम पर हमला करेगा तब उसको जवाब देना ही पड़ेगा। विपुल ने प्रश्न किया, सोनिया, क्या तुम जानती हो कि अस्त्र और शस्त्र किसे कहते हैं? सोनिया हाँ भैया, मेरी समझ में अस्त्रों को युद्ध के समय शत्रु के ऊपर फेंक कर प्रहार किया जाता है, जैसे भाला, हथगोला आदि, जबकि शस्त्र हाथ से चलाए जाते हैं, जैसे तलवार, बंदूक आदि। विपुल हाँ सोनिया, तुमने बिल्कुल ठीक समझा। लेकिन आज जो युद्ध लड़े जाते हैं, उनमें आधुनिक अर्थात नई तकनीक के बने हथियार उपयोग में लाए जाते हैं। आज अमेरिका और रूस जैसे विकसित देशों में रॉकेट और मिसाइलों का निर्माण हो चुका है। अमेरिका के पास तो ऐसी ऐसी मिसाइलें हैं जो बटन दबाते ही दूसरे देशों पर बमबारी कर उन्हें हानि पहुँचा सकती है। भैया, आतिशबाजी के रूप में आप भी तो दीपावली पर रॉकेट चलाते हैं। सोनिया बोली, विपुल हाँ सोनिया, आतिशबाजी के रॉकेट तो हवा में उड़कर नीचे गिर जाते हैं, लेकिन लड़ाई में काम आने वाले रॉकेट बम गिराने का काम करते हैं। हाँ तो हम लोग मिसाइलों की चर्चा कर रहे थे। मिसाइलें लड़ाई के समय एक स्थान पर बैठे बैठे काम आती हैं। इनके द्वारा एक निश्चित दूरी तक शत्रु की सेना पर वार किया जा सकता है। तभी सोनिया कहने लगी, भैया तोपों से भी तो गोलाबारी की जाती है। विपुल हाँ तोपों से भी गोले फेंके जाते हैं, मगर ये गोले बहुत कम दूर तक जाते हैं। मिसाइलें ज़्यादा दूर तक मार सकती हैं। हमारे देश में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने सन उन्नीस सौ तिरासी में प्रक्षेपास्त्रों के निर्माण की एक योजना तैयार करवाई थी। सोनिया, तुम जानती हो, जब हमारे देश का समेकित प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम बना, तो दुनिया के तमाम ताकतवर देशों ने खूब रोड़े अटकाए, मगर हमारे वैज्ञानिकों ने पूरी लगन और निष्ठा से प्रक्षेपास्त्र तैयार करने में सफलता प्राप्त की। विपुल की यह बात सुनकर सोनिया बोल उठी, भैया, इसका मतलब तो यह हुआ कि प्रक्षेपास्त्रों का निर्माण हम लोगों ने अपने बल पर किया है। विपुल हाँ बहन, रूस और अमेरिका जैसे देशों ने भी हमें कोई सहायता नहीं दी। हमारे वैज्ञानिकों ने डॉक्टर अब्दुल कलाम के निर्देशन में जो प्रक्षेपास्त्र बनाए, उनकी पूरी तकनीक स्वदेशी थी। इनकी संरचना और कल पुर्जे भी हमारे देश में ही बने हैं। भैया, एक बात समझ में नहीं आई, इन प्रक्षेपास्त्रों का निर्माण ज़रूरी क्यों है? इनको बनाने में काफ़ी खर्चा भी आता होगा, सोनिया ने पूछा। विपुल हाँ सोनिया, आजकल लड़ाई का तरीका एकदम बदल गया है। पुराने समय में जो युद्ध लड़े जाते थे, उनमें धनुष बाण और तलवारों का प्रयोग होता था। अब तो तमाम तरह के आधुनिक हथियार युद्ध के समय काम में लाए जाते हैं। तुम्हें मालूम होना चाहिए कि प्रत्येक देश अपनी सुरक्षा व्यवस्था करता है। हमारे देश में भी प्रक्षेपास्त्रों का निर्माण इसलिए ज़रूरी हो गया था। जहाँ तक तुमने खर्च की बात पूछी है तो प्रक्षेपास्त्रों के निर्माण में लाखों करोड़ों रुपए खर्च आता है। लेकिन किसी भी देश की सुरक्षा के लिए यह ज़रूरी है। आओ अब मैं तुम्हें अपने देश की विकसित मिसाइलों के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र के विषय में जान लो। यह श्रेष्ठ तकनीक से बना है, जो धरती से धरती पर प्रहार कर सकता है। इसकी मारक क्षमता 150 से 250 किलोमीटर तक है। पृथ्वी नाम की इस मिसाइल में दुश्मनों के अड्डों को समाप्त करने की अद्भुत क्षमता है। इसी तरह एक और मिसाइल बनाई गई जिसका नाम अग्नि रखा गया है। भैया, अग्नि मिसाइल के बारे में तो काफ़ी जानकारी पिछले समय अखबारों में आई थी, सोनिया ने कहा। विपुल हाँ सोनिया, अग्नि नाम का प्रक्षेपास्त्र मध्यम दूरी तक अपना प्रहार कर सकता है। इसमें एक टन तक विस्फोटक सामग्री भरी जा सकती है। हैदराबाद के रक्षा एवं उत्पादन संस्थान ने इसको बनाया है। इसके निर्माण में लगभग 400 वैज्ञानिक ने सहयोग दिया। 21 मीटर लंबे इस प्रक्षेपास्त्र का भार 19 टन है। यह 2100 किलोमीटर तक प्रहार कर सकता है। अभी सोनिया और विपुल की बातचीत चल ही रही थी, तभी उनके पिताजी आ गए। वे बोले, तुम लोग बड़ी देर से किस विषय पर चर्चा कर रहे हो? सोनिया ने जवाब दिया, बाबूजी, भैया हमें मिसाइलों के बारे में बता रहे हैं। अब आप भी हमें इनके विषय में कुछ बताइए। ठीक है। अब मैं तुम्हें मिसाइलों के बारे में कुछ बताता हूँ, पिताजी बोले। तभी विपुल ने कहा, आप हमें पृथ्वी और अग्नि के बाद बनने वाली मिसाइलों के बारे में बताइए। बाबूजी, बच्चों, तुम्हें यह तो पता ही होगा कि प्रक्षेपास्त्र लड़ाई के समय एक निर्धारित लक्ष्य या निशाना साधकर प्रहार करने वाला आधुनिकतम हथियार है। इसके निर्माण में कुछ ही देश सफल हुए हैं। तभी विपुल बोल उठा, बाबूजी, हमारा देश तो अब पाँच पाँच मिसाइलों वाला देश बन गया है। बाबूजी हाँ विपुल, हमारे देश के वैज्ञानिकों की तारीफ़ करनी चाहिए। उन्होंने पृथ्वी और अग्नि के बाद आकाश, त्रिशूल और नाग नाम से तीन मिसाइलें और तैयार की हैं।
आओ अब इनके विषय में भी जानते हैं। आकाश नामक मिसाइल सतह से हवा में मार करने में सक्षम है। इसकी मारक क्षमता लगभग 27 किलोमीटर तक है। इसी तरह त्रिशूल नाम से एक अन्य मिसाइल बनी है जो हवा में मार करके शत्रुओं के ठिकाने नष्ट कर सकती है। यह कम दूरी तक प्रहार करती है, यानी केवल 500 मीटर से 9 किलोमीटर तक। तभी सोनिया बोल उठी, बाबूजी, ये मिसाइलें किस तरह से संचालित होती हैं? बाबूजी, ये सभी मिसाइलें विशेष प्रकार के ईंधन भरने पर ही काम करने लायक बनती हैं। अब मैं एक ऐसे प्रक्षेपास्त्र के विषय में बता रहा हूँ, जिसका नाम नाग कोबरा रखा गया है। नाग प्रक्षेपास्त्र के प्रहार की क्षमता मात्र छह किलोमीटर है। इसके द्वारा बड़े बड़े टैंकों को भेदा जा सकता है। बच्चों, इन प्रक्षेपास्त्रों को विकसित करने से हमारा भारतवर्ष रक्षा संबंधी मामले में काफ़ी आत्मनिर्भर हो गया है। सबसे प्रमुख बात है कि इन सबको पूरी तरह हमारे वैज्ञानिकों ने ही बनाया है और इन प्रक्षेपास्त्रों के बन जाने से हमारी सेनाओं का मनोबल बढ़ गया है। अच्छा सोनिया और विपुल, अब तो तुम लोग प्रक्षेपास्त्रों के विषय में काफ़ी कुछ जान चुके हो। मुझे भी अपने विद्यालय में जाना है और तुम्हारे विद्यालय का समय भी हो रहा है। तुम दोनों विद्यालय जाने।